हेलो, नमस्कार, वन्नकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel Magnet Brains IIT JEE and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, यानी कि आज हम शॉर्ट लेने वाले हैं किल करने के लिए अपने एक और chapter mechanical properties of solids को। देखिए 40 डेज का टारगेट है, हर दिन एक चैप्टर का रिवीजन हम आपके लिए लेकर आते हैं। आज फिर हम आ गए हैं। हमेशा की तरह जो बात मैं आपसे बोलता हूं आज फिर बोल रहा हूं कि आपको अपने नोट्स लेकर बैठना है, आपको अपनी कॉपी पेन लेकर बैठना है, दिमाग लेकर बैठना है, पानी की बोतल लेकर बैठना है और ये चेक करते जाना है कि सारे कंसेप्ट्स आपने पढ़ लिए हैं कि नहीं जो आज के चैप्टर में आपको बताए जा रहे हैं, है ना। वैसे अगर देखा जाए मार्क्स के बेसिस पर तो ये क्वेश्चन मार्क्स के बेसिस पर देखा जाए तो अगर ये चैप्टर हम एनालाइज करें तो ये चैप्टर मार्क्स के बेसिस पे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है NEET के लिए जितने बाकी चैप्टर्स होते हैं, ठीक है ना। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में हमें पढ़ना है elastic behaviour, stress strain, Hooke's law, work done क्या होता है, थर्मल स्ट्रेस और स्ट्रेन क्या होती है, इसके बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इलास्टिक बिहेवियर क्या होता है सबको पता है। What is elasticity, what is plasticity. Elasticity वो नेचर होता है जिसमें अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को उसके नॉर्मल शेप और साइज से डिफॉर्म करो किसी डिफॉर्मिंग फोर्स के द्वारा, और उस डिफॉर्मिंग फोर्स को जब आप हटा देते हो तो वो क्या करता है, अपने ओरिजिनल शेप और साइज में क्या कर जाता है, वापस पहुंच जाता है। इसको बोलते हैं इलास्टिसिटी की प्रॉपर्टी। और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम उसको बोल देते हैं प्लास्टिसिटी की प्रॉपर्टी। क्या बोल देते हैं? प्लास्टिसिटी की प्रॉपर्टी। आई बात समझ में? ठीक है। तो elasticity is the property of body by virtue of which a body regains और tends to regain its original configuration, shape as well as size when the external deforming force acting on it is removed. ठीक है, सिंपल सी बात है, कुछ बड़ी बात नहीं है। क्या लेकिन हमेशा ऐसा होगा क्या सर? क्या आप जब भी किसी बॉडी पर डिफॉर्मिंग फोर्स लगाओगे तो वो हमेशा डिफॉर्मिंग फोर्स के हटने से, हमेशा डिफॉर्मिंग फोर्स के हटने से अपने ओरिजिनल शेप और साइज में चली जाएगी क्या? नहीं, एक लिमिट होती है इसकी, जिसके बारे में हम आज पढ़ेंगे, जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो ये क्या करा भाई, अपनी शेप और साइज से डिफॉर्म करता है, अपने शेप और साइज से क्या करता है, डिफॉर्म करता है, ये देखो, ठीक है ना। और उसके बाद जैसे ही आप फोर्स को हटाओगे ये अपने ओरिजिनल शेप और साइज में चला जाता है। ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। स्ट्रेस, देखो क्या होता है, जब आप किसी भी बॉडी पर एक्सटर्नल फोर्स लगाते हो, डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हो, तो उसका डायमेंशन चेंज होने लगता है। लेकिन अंदर के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं, वो इस चीज के अपोज में होते हैं। वो बोलते हैं नहीं नहीं भैया, जो बाहर से आपने फोर्स लगाया है उसके अगेंस्ट में हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे और बोलेंगे भैया जितना आप फोर्स बाहर से लगा रहे हो, हम कोशिश करेंगे अंदर से भी उतना ही फोर्स हम रेजिस्टेंस का लगा दें ताकि कोई शेप और साइज में चेंज ना आए। तो जो भी internal force, internal resistive force होता है, आप भी किसी, आप किसी भी बॉडी पर जब आप किसी भी बॉडी पर जब फोर्स लगाते हो, फोर्स मतलब डिफॉर्मिंग फोर्स है ना, याद रखना, जब हम Mechanical Properties of Solids पढ़ने लग जाते हैं तो डिफॉर्मिंग फोर्स की बात होने लग जाती है। तो आप जब डिफॉर्मिंग फोर्स लगाते हो ना तो इसकी शेप और साइज चेंज होने लगती है, लेकिन अंदर के जो मॉलिक्यूल्स है वो बोलते हैं कि नहीं भैया हम अंदर से भी एक इंटरनल रेजिस्टिव फोर्स लगाएंगे। तो वो internal resistive force per unit area जो होता है उसको आप स्ट्रेस बोलते हो। This is the cross sectional area जिस पर ये फोर्स लग रहा है, ACS cross sectional area, ठीक है ना। तो the internal restoring force या resistive force per unit area of cross section of the deformed body is called resist, is called stress. अच्छा, स्ट्रेस को आप रिप्रेजेंट करते हो सिग्मा से, स्ट्रेस को आप रिप्रेजेंट करते हो सिग्मा से। आप कई बच्चे बोलते हैं कि सर ये तो प्रेशर है, प्रेशर भी यही होता है sir, pressure is nothing but force upon area. हाँ, लेकिन प्रेशर जो होता है उसमें हम फोर्स बाहर से लगाते हैं, उस उस फोर्स को हम कंसिडर करते हैं। लेकिन जब आप स्ट्रेस की बात करते हो तो स्ट्रेस में जो इंटरनल रेजिस्टिव फोर्स होता है उसको आप कंसिडर करते हो, डिवाइड कर देते हो क्रॉस सेक्शनल एरिया से। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई, ठीक है ना। It is a scalar quantity, pressure एक स्केलर क्वांटिटी है, प्रेशर एक स्केलर क्वांटिटी है। जो सिग्मा है यानी कि जो स्ट्रेस है आपकी वो क्या है, एक टेंसर क्वांटिटी है। क्या है वो, एक टेंसर क्वांटिटी है, है ना। अभी हमारे सिलेबस में हम इसको क्या पढ़ते हैं, स्केलर पढ़ते हैं, बट जैसे जैसे आप हायर क्लासेस में जाते हो इसको आप टेंसर क्वांटिटी बोलने लग जाते हो। वैसे तो आपके काम का नहीं है, जो लोग इंजीनियरिंग करते हैं उनको ये टेंसर क्वांटिटीज पता चलती है कि बाद में भाई जो स्ट्रेस है, जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, ये सब क्या है, टेंसर क्वांटिटीज है। अच्छा, इनकी यूनिट सेम होती है, दोनों की ही यूनिट क्या होती है, ऐसा यूनिट दोनों की ही होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यानी कि पास्कल। क्या सर रास्कल? अरे रास्कल नहीं पास्कल, ठीक है। तो ऐसा unit of stress is nothing but newton per metre square, ठीक, ओके क्लियर जी सर, बिल्कुल सही। अच्छा, स्ट्रेस भी, स्ट्रेस के भी टाइप्स होते हैं, तो एक होती है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, एक होती है एक होती है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस और एक होती है अपनी टेंजेंशियल स्ट्रेस। देखिए लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस क्या होती है, इसको आप नॉर्मल स्ट्रेस से भी जानते हो कि जब भी जब भी ऑब्जेक्ट पर अलोंग द लेंथ, या मैं बोलूँ किसके क्रॉस सेक्शन के परपेंडिकुलर आप स्ट्रेस लगाते हो या फोर्स लगाते हो, तो वो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस जनरेट करती है, है ना। Longitudinal stress is nothing but F N upon A. ये दो टाइप की होती है, टेंसाइल टेंसाइल स्ट्रेस और कंप्रेसिव स्ट्रेस। देखिएगा, मान लीजिए यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट, थोड़ा सा मोटा करता हूं मैं, इसका क्रॉस सेक्शन में कुछ ऐसा आपको बनाकर दिखा रहा हूं, ठीक है ना। ये देखिएगा, हम्म, हम्म, अरे अरे इडबऊ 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 इडबऊ, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर मैंने क्या किया, इस पर एक फोर्स लगा दिया। क्या लगा दिया, इस पर एक फोर्स लगा दिया, ठीक। अब ये फोर्स इस क्रॉस सेक्शन पे, इस एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे क्या लग रहा है, नॉर्मल लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो ये normal force per unit cross section area क्या कहला जाएगा आपका, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस यानी कि नॉर्मल स्ट्रेस कहला जाएगी, है ना। कोई अलग सी टर्म नहीं है, बस नॉर्मल लग रहा है फोर्स तो ऑब्वियसली बात है एफ एन बाई ए को आपने क्या बोल दिया, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस बोल दिया। अब ये दो टाइप की होती है, एक टेंसाइल टेंसाइल और एक कंप्रेसिव। टेंसाइल मतलब देखो जब आप खींच रहे हो, जब आप खींच रहे हो तो टेंसाइल, और जब आप दबा रहे हो तो कंप्रेसिव। देखो when length of the rod is increase, जब आप फोर्स लगाओगे और ये लेंथ ऑफ द रॉड को इंक्रीज करा दोगे, जब आप फोर्स लगाओगे और लेंथ ऑफ द रॉड को इंक्रीज करा दोगे तो आप ये बोलोगे कि आपने टेंसाइल स्ट्रेस कराई लगाई है। और जब आप इसके डायमेंशन को, लेंथ को क्या करोगे, कंप्रेस करने की कोशिश करोगे तो आप बोलोगे आपने क्या लगाई है, कंप्रेसिव स्ट्रेस लगाई है, ठीक है ना। जो टेंसाइल स्ट्रेस होती है उसको सिग्मा टी से बताते हैं और उसको हम पॉजिटिव ले लेते हैं।
और जो कंप्रेसिव स्ट्रेस होती है उसको हम क्या ले लेते हैं, नेगेटिव ले लेते हैं। आई मेरी बात समझ में? बट सर ये तो स्केलर क्वांटिटी है, ये पॉजिटिव नेगेटिव कैसे हो सकती है? फिर वही बात, क्या स्केलर क्वांटिटी पॉजिटिव नेगेटिव नहीं हो सकती? टेम्परेचर हो सकता है, एनर्जी हो सकती है, तो क्यों नहीं हो सकता भैया ये? हाँ सर हो सकता है। Very good very good very good. आगे बढ़ते हैं, शेयरिंग स्ट्रेस, शेयरिंग स्ट्रेस। अच्छा, जो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस होगी वो जनरली आपके लेंथ के डायमेंशन को कम या ज्यादा करेगी, एलोंगेशन का लाएगी या फिर कंप्रेशन लाएगी, एलोंगेशन लाएगी या फिर कंप्रेशन लाएगी। कौन? ये आपकी नॉर्मल स्ट्रेस। दूसरी होती है शेयरिंग और टेंजेंशियल स्ट्रेस। ये शेयरिंग और टेंजेंशियल स्ट्रेस क्या होती है? When the force is applied tangentially to a surface then it is called tangential or shearing stress. अब सिंपल सी बात है, अगर कोई मोटी बुक आपके सामने मैं लेकर आया, ऐसी मोटी बुक है, है ना, उसको मैंने जमीन पर रख दिया और नीचे वाले पार्ट को फेविकोल से चिपका दिया। एक मोटी बुक लेकर आया, उसको टेबल पर रखा और नीचे वाले पार्ट को टेबल से एकदम चिपका दिया, है ना, फेविकोल लगा के। अब मैं ऊपर वाले पार्ट पर अगर, अगर हाथ रखूं और ऐसे करके फोर्स लगाऊं, समझे कि नहीं समझे? मोटी बुक है, इस मोटी बुक के नीचे वाले हिस्से में मैंने फेविकोल लगाया, उसको रख दिया एक टेबल के ऊपर, नीचे वाले हिस्से को चिपक गई बुक। फिर मैंने ऊपर वाले हिस्से पे हाथ रखा और ऐसे करके फोर्स लगाया आगे, तो क्या होगा, बुक आगे की तरफ खिसक जाएगी। आगे ना, बुक आगे की तरफ, बुक आगे की तरफ खिसक जाएगी कि नहीं? अरे खिसकेगी कि नहीं खिसकेगी? अरे भाइयों बहनों खिसकेगी कि नहीं खिसकेगी? सर खिसक जाएगी, सर खिसक जाएगी सर। ठीक है, आई बात समझ में? इसको थोड़ा सा छोटा कर लें, ठीक है ना। मान लीजिए बुक है, है ना, ठीक है, अब आपको समझ में आएगा बहुत प्यारे तरीके से। तो मैंने ये बोला कि यार इस बुक को मैंने क्या किया, जमीन से चिपका कर रख दिया, है ना, तो नीचे वाला एंड क्या हो गया, फिक्स हो गया। और ऊपर वाले, ऊपर वाले इस पोर्शन पर मैंने क्या लगा दिया, एक टेंजेंशियल फोर्स लगा दिया एफ टी, एक टेंजेंशियल फोर्स लगा दिया एफ टी, और ये क्या है भाई, क्रॉस सेक्शनल एरिया, ठीक है ना। तो आप जो पिंक कलर से देख रहे हो, जब आप पिंक कलर से देख रहे हो तो ये इनिशियल कंडीशन है, बुक इनिशियली ऐसे थी, और जैसे ही आपने टेंजेंशियल फोर्स लगाया तो बुक ऐसी टेढ़ी होकर कहाँ पहुंच गई, यहाँ पहुंच गई। बुक ऐसे टेढ़ी होकर कहाँ पहुंच गई, यहाँ पहुंच गई। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। अरे हाँ सर समझ गए हैं, बिल्कुल समझ गए, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि इसका शेप जो था वो डिफॉर्म हो गया? शेप क्या हो गया, डिफॉर्म हो गया। Shape is deformed, shape is deformed. देखो आप, शेप इज डिफॉर्म्ड। एक सेकेंड, कुछ लगा नहीं, हाँ तो यहाँ देखिए, when the force is applied tangentially to a surface then it is called tangential or shearing stress. It produces a change in shape, volume remains same. Volume तो सेम है, वॉल्यूम सेम है, बट क्या हो गया, शेप चेंज हो गया है। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई है, ठीक है। तो उसका फॉर्मूला आप देख सकते हैं, tangential stress is equals to F T upon A. इसको आप शेयरिंग स्ट्रेस भी बोलते हो, क्या बोलते हो आप इसको, शेयरिंग स्ट्रेस भी बोलते हो। F T upon A is nothing but shearing stress या shear stress.
Shear stress. इसको मैं टाउ से भी रिप्रेजेंट करता हूं। किससे रिप्रेजेंट करता हूं? टाउ से भी रिप्रेजेंट करता हूं, टेंजेंशियल स्ट्रेस। ठीक है, पक्का 100%? जी सर 100%। समझ में आ गया? हाँ सर समझ में आ गया। तो यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है? Deformation in shape, deformation, deformation in shape, deformation in shape देखने को मिल रहा है। ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, स्ट्रेन। स्ट्रेन क्या होता है भाई? Strain is the ratio of change in configuration to the original configuration of the body, यानी कि change in dimension upon original dimension. Strain is nothing but change in dimension upon original dimension. Strain को हम रिप्रेजेंट करते हैं एप्सिलॉन से। अच्छा, स्ट्रेन कौन सी? अगर लॉन्गिट्यूडनल होगी तो एप्सिलॉन हो जाएगी, ऐसा मान लो, है ना, लॉन्गिट्यूडनल को करते हैं रिप्रेजेंट। तो यहाँ पर स्ट्रेन भी तीन टाइप की होती है, एक होती है लॉन्गिट्यूडनल, एक होती है वॉल्यूमेट्रिक, एक होती है शियरिंग स्ट्रेन। अच्छा, स्ट्रेन जो होती है क्योंकि change in dimension upon original dimension होती है, तो हमेशा एक, एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है। देखिए यहाँ पर एक यूनिट लेस क्वांटिटी होती है और एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है। हमारी जो स्ट्रेन है वो एक यूनिट लेस और एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी होती है। ठीक है, व्हाट इज लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन? तो change in length upon original length को आप क्या बोलते हो? लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। इसको रिप्रेजेंट करते हैं एप्सिलॉन से। तो epsilon is nothing but change in length upon original length. Epsilon is nothing but change in length upon original length. Volumetric strain, volumetric strain, volumetric strain को आप रिप्रेजेंट करते हो किससे? एप्सिलॉन we से। It is nothing but change in volume upon original volume. तो epsilon V is nothing but change in volume upon original volume. ठीक है, okay sir. And shearing strain phi, shearing strain phi, shearing strain phi is x by L, x by L. अब ये एक्स बाय एल क्या है जरा समझेंगे, आइए देखिए ध्यान से देखिए। This is your x, this is your x and this is your L, this is your L. तो x बाय एल जो आप करते हो वो आपको क्या मिल जाता है? शियरिंग स्ट्रेन दे देता है। क्या देता है? शियरिंग स्ट्रेन दे देता है फाई। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई है। तो tan phi is equals to x by L. अब क्योंकि ये फाई बहुत छोटा होता है तो टेन फाई को हम फाई बोल देते हैं, तो phi is nothing but x by L. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। क्लियर? यही चीज यहाँ पर बोली गई है। ओके क्लियर 100%? जी सर 100% है। चलो आगे बढ़ते हैं, स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप पर आ गए हम, है ना। ये स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम है जो आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, आपको पता होगा, बहुत आसान सी चीज़ है, कुछ टफ, टफ बात है नहीं। जब आप हायर क्लासेस में जाते हो, आप तो नहीं जाओगे, खैर जो इंजीनियरिंग करते हैं वो स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम देखते हैं, उस पर प्रैक्टिकल करते हैं भाई, और खुद ही स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बनाते हैं। खुद तो क्या मशीन बनाकर दे देती है आजकल तो। क्या होता है, यूटीएम मशीन होती है, यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन होती है, उसमें आप माइल्ड स्टील का एक स्पेसिमेन लेकर जाते हो और दो फोर्क होते हैं, दो ऐसे क्लॉज होते हैं, उसके बीच में माइल्ड स्टील का वो फंसा देते हो स्पेसिमेन। उसके बाद एक चक्रा लगा होता है, रेगुलेटर लगा होता है, उससे आप फोर्स बढ़ाते आते हो।
चक्रा घुमाते हो फोर्स बढ़ता जाता है, स्ट्रेस बढ़ती जाती है, फोर्स पर यूनिट एरिया बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, स्ट्रेस बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। और साइड में एक वो लगा रहता है, ग्राफ टाइप का लगा रहता है, पेपर टाइप का लगा रहता है, ग्राफ पेपर, उस पर कर्व बनता रहता है कि लोड बढ़ाते बढ़ाते डायमेंशन में क्या चेंज आ रहा है, स्ट्रेन कितनी आ रही है। अगर आप स्ट्रेस बढ़ा रहे हो तो स्ट्रेन में कितना चेंज आ रहा है, उसका एक ग्राफ बनता रहता है। तो माइल्ड स्टील एक ऐसा स्पेसिमेन होता है जिसको हम क्या मानते हैं, अपना एक आधार मानते हैं, बेसिस मानते हैं कि जैसा माइल्ड स्टील परफॉर्म कर रहा है वैसे ही स्टील के आसपास के नेचर के जो बाकी स्टील्स होंगे वो परफॉर्म करेंगे, है ना। तो हम क्या करते हैं, माइल्ड स्टील का एक स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्या होता है जरा इस पर बात कर लेते हैं। देखिए ओ से ए तक लाइन एकदम सीधी होती है, ओ से ए तक क्या होता है, लाइन एकदम सीधी होती है, सीधी स्ट्रेट लाइन होती है ओ से ए तक। आप बोलोगे अगर तो ओ से ए तक लाइन एकदम सीधी, स्ट्रेट लाइन, ओ से ए तक एकदम लाइन स्ट्रेट स्ट्रेट होती है। यहां पर क्या लगता है, हुक्स लॉ लगता है। क्या लगता है यहां पर, हुक्स लॉ लगता है, हुक्स लॉ वैलिड होता है, ठीक है ना। यहां बोलते हैं stress is directly proportional to strain, अभी आगे देखेंगे, एसी रीजन में होता है। लेकिन जैसे ही आपने ए से आगे बढ़े आप, अच्छा इसने इस रीजन में <clears throat> material is elastic, material is elastic, है ना। मतलब अगर आप यहां पर O से A तक अगर आप स्ट्रेस हटाओगे तो मटेरियल अपनी ओरिजिनल शेप और साइज में चला जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर मटेरियल क्या है, इलास्टिक है। अच्छा, A से B में अगर आप देखोगे तो लाइन स्ट्रेट नहीं है। A से B में अगर आप देखोगे तो line is not straight, line is not straight anymore, line straight नहीं है, line is not straight anymore, line is not straight anymore. अच्छा, हम्म, तो फिर क्या हो रहा है यहां पर, यहां पर हुक्स लॉ वैलिड नहीं होता। ए से बी में Hooke's law is not valid, Hooke's law is not valid, Hooke's law is not valid, ये बात पक्की है, Hooke's law is not valid, Hooke's law बिल्कुल भी वैलिड नहीं होता। अच्छा, अगर हुक्स लॉ वैलिड नहीं होता तो क्या मटेरियल इलास्टिक नहीं होता इधर? नहीं, ये बात गलत है। ए से बी में मटेरियल इलास्टिक होता है, ए से बी में, ए से बी में material is elastic, material is elastic, material is still elastic, material is still elastic. मतलब अगर आप ए से बी में किसी भी पॉइंट पर, ए से बी के बीच में किसी भी पॉइंट तक लोड लगाकर आप छोड़ दो, स्ट्रेस लगाकर आप छोड़ दो, तो मटेरियल वापस अपने ओरिजिनल और ओरिजिनल शेप और साइज में आ जाएगा। आज पता नहीं क्या हो रहा, आई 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 सर क्या हो गया है आपको, बूढ़े हो गए हैं क्या? कभी कभी होता है ना, ऐसे मुंह नहीं चल रहा होता, कोऑर्डिनेशन नहीं बनता है। हाँ, तो मैं ये बोल रहा हूँ, जैसे बोलते हैं कि जिनकी राइटिंग, जैसे बोलते हैं ना डॉक्टर्स की राइटिंग बहुत खराब होती है, ऐसा इसलिए क्योंकि उनका जो दिमाग होता है वो ज़्यादा तेज चल रहा होता है उनके हाथ से, तो इसलिए ऐसा हो जाता है। तो वैसे ही आज मेरे साथ ऐसा हो रहा है कि मेरा दिमाग थोड़ा ज़्यादा तेज चल रहा है, मुंह थोड़ा ज़्यादा स्लो चल रहा है, तो मैं यहाँ से प्रोसेस तो कर दे रहा हूँ वर्ड्स या पूरा फ्रेज, लेकिन वो शायद यहाँ से निकल ही नहीं पा रहा है। पता नहीं ऐसा कभी कभी होता होगा, इसको कोई ग्लिच बोलते हैं, सर डॉक्टर को दिखा लो, अरे हो गया होगा कल ठीक हो जाएगा। तो ये बोल रहा हूं कि ए से आगे जब आप बढ़ोगे और ए से के ए से बी के बीच में अगर किसी पॉइंट पर जाकर आपने लोड को छोड़ दिया, है ना, आपने स्ट्रेस बढ़ाया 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 और इस पॉइंट पर जाकर आपने स्ट्रेस को छोड़ दिया, तो आपका जो बॉडी, आपकी जो ऑब्जेक्ट है या जो बॉडी है वो अपने ओरिजिनल शेप और साइज में पहुंच जाएगी, है ना। मतलब अभी भी बॉडी इलास्टिक नेचर के अंदर है। ए पॉइंट तक तो थी ही थी, बी पॉइंट तक भी आपकी बॉडी क्या है, इलास्टिक है। ऐसा समझ लेते हैं हम इसको कि ओ से ए तक भी बॉडी इलास्टिक है, बॉडी इज इलास्टिक, अभी मतलब बॉडी इलास्टिक तो है, दिख रही है, इलास्टिसिटी शो कर रही है। ए से बी में भी बोल सकता हूं कि बॉडी क्या है, अभी भी इलास्टिसिटी शो कर रही है। लेकिन अगर मैं लोड को और बढ़ाऊं, अगर मैं लोड को और बढ़ाऊं, जैसे ही मैं बी से आगे पहुंचता हूं, लोड को और बढ़ाता हूं, मैं देखता हूं सडनली सडनली क्या होता है, बॉडी फेल कर जाती है, ऑब्जेक्ट फेल कर जाता है। फेल कर जाता है मतलब अगर मैं बी से ऊपर अपने लोड को ले जाऊं, बी से ऊपर अपने लोड को ले जाऊं, तो बॉडी क्या करती है भैया, फेल हो जाती है। यानी कि बॉडी अपने ओरिजिनल शेप और साइज पे नहीं आती है, बॉडी ओरिजिनल शेप और साइज पे नहीं आती है। तो मैं बोलूंगा कि बी पॉइंट पर, बी को बोला जाता है yielding point, yielding point, yielding point, yielding point मतलब बॉडी यहां पर हार मान चुकी है, बॉडी ने अपने हथियार रख दिए हैं और बॉडी बोल गई भाई मैं फेल हो गई हूं, अब अगर मुझ पर मुझसे तुम लोड हटाओगे तो मेरे में हिम्मत नहीं है कि मैं ओरिजिनल शेप और साइज में पहुंच जाऊं। मतलब बी पॉइंट के बाद बॉडी कैसी होने लग जाती है, प्लास्टिक हो जाती है। बी पॉइंट के बाद बॉडी कैसी हो गई, प्लास्टिक हो गई। बी पॉइंट के बाद बॉडी कैसी हो गई भाई, प्लास्टिक हो गई। ये कौन सा रीजन आ गया, ये प्लास्टिक रीजन आ गया बी पॉइंट के आगे, कहां तक, ई तक, है ना। और ओ से ए तक, यहां तक क्या था, इलास्टिक रीजन था। यहां से यहां तक क्या था भाई, इलास्टिक रीजन था, ई आर, इलास्टिक रीजन, ठीक है ना। ये होता है upper yield point, B is the upper yield point, C is the lower yield point. अब ये लोअर यील्ड पॉइंट क्या होता है, माइल्ड स्टील में ही होता है। क्यों होता है ये ये बात करने की हमको जरूरत नहीं है। देखो माइल्ड स्टील में ही आपको सिर्फ लोअर यील्ड पॉइंट देखने को मिलेगा, बाकी और कहीं देखने को नहीं मिलेगा। लोअर यील्ड पॉइंट, है ना। अब क्या होता है, जैसे ही बी पॉइंट के ऊपर आपने लोड बढ़ाया तो अब आप लोड भले ही मत बढ़ाओ, लेकिन अपने आप बॉडी में डिफॉर्मेशन आता है, मटेरियल पगला जाता है, मटेरियल में अपने आप स्ट्रेन आती जाएगी, स्ट्रेन आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, स्ट्रेस भले ही मत बढ़ो। देखो स्ट्रेस की वैल्यू कम हो रही है, देखो स्ट्रेस की वैल्यू कम हो रही है, बी के बाद देखो स्ट्रेस की वैल्यू कम हो गई बट स्ट्रेन की वैल्यू बढ़ रही है। बिना लोड बढ़ाए, बिना फोर्स लगाए, बिना स्ट्रेस लगाए आपकी बॉडी में स्ट्रेन यानी कि डिफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, तो यहां पर मटेरियल पागल हो जाता है। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर। तो जितना ज्यादा प्लास्टिक रीजन होता है, प्लास्टिक रीजन जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा आपका मटेरियल डक्टाइल होता है। जितना ज्यादा प्लास्टिक रीजन जितना ज्यादा प्लास्टिक रीजन, प्लास्टिक रीजन ज्यादा, क्या बोलेंगे, मटेरियल डक्टाइल। और अगर प्लास्टिक रीजन बहुत ज्यादा हो गया, अगर प्लास्टिक रीजन बहुत ज्यादा हो गया, दो एरो लगा देता हूं, बहुत ज्यादा हो गया, तो हम बोलेंगे कि हमारा हमारा मटेरियल क्या है, मेलिएबल है। इसमें क्या अंतर है, देखो डक्टाइल मटेरियल की आप वायर बना सकते हो, मेलिएबल मटेरियल के लिए आप शीट बना सकते हो। अरे भाई मेलिएबल मटेरियल से आप शीट बना सकते हो, उसको ठोक ठोक के ठोक ठोक के कंप्रेसिव स्ट्रेस दे दे के आप एक पतली सी स्ट्रेस वो बना लेते हो, शीट बना लेते हो। अरे इतनी पतली कि आप जो मिठाई खाते हो ना उसमें ऊपर वो वर्क लगा होता है ना, कितना पतला होता है भाई, वो इतना पतला होता है, है ना। तो जब भी किसी मटेरियल की मेलिएबिलिटी आप देखोगे तो आप ये चेक करोगे कि उसका प्लास्टिक रीजन बहुत ज्यादा है कि नहीं। अगर उसका प्लास्टिक रीजन बहुत लंबा है, बहुत लंबा है, तो मतलब मटेरियल अच्छा खासा मेलिएबल है, है ना। ऐसा बोला जाता है कि अगर अगर प्लास्टिक रीजन पांच परसेंट से ज्यादा हो गया, क्या हो गया, पांच परसेंट से ज्यादा हो गया तो हम बोलते हैं डक्टाइल मटेरियल है, अगर बीस परसेंट से ज्यादा हो गया तो मेलिएबल मटेरियल है, ऐसा बोला जाता है, ठीक है ना। चलिए डी पॉइंट होती है आपकी ultimate tensile strength. D point पर आप जैसे ही पहुंचते हो ये आपकी होती है अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ। बस ये सबसे मैक्सिमम वैल्यू है जो स्ट्रेस की, जो ये मटेरियल झेल सकता है। तो हम डी को बोलते हैं क्या है भाई, टेंसाइल स्ट्रेंथ है। ये क्या है, टेंसाइल स्ट्रेंथ है, ठीक। और ई क्या होता है, फाइनली ई पर आके आपका मटेरियल फ्रैक्चर हो जाता है। ई पर आके आपका मटेरियल क्या कर जाता है, फ्रैक्चर हो जाता है और आखिरी सांस गिनता है। क्लियर बात, क्लियर बात, हाँ सर बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चलो आगे बढ़ते हैं। ये थी हमारी स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप। अब हुक्स लॉ पे पढ़ते हैं। According to Hooke's law for any body within the elastic limit stress develop directly proportional to the strain produce. देखो ये स्मॉल डिफॉर्मेशंस के लिए सही है। हुक्स लॉ की जब हम बात करते हैं तो बात करते हैं स्मॉल डिफॉर्मेशंस के लिए। डिफॉर्मेशन तो आप समझती होगे ना, डिफॉर्मेशंस है ना, स्मॉल डिफॉर्मेशंस के लिए बात होती है। मतलब यहाँ पर जो मैंने आपको लाइन दिखाई थी स्ट्रेट लाइन, ये देखो ओ से लेके ए तक। अच्छा एक चीज और, ये जो ए पॉइंट होता है ना, कई लोगों को बहुत कंफ्यूजन होती है, मैं क्लियर कर देता हूँ। जो हुक्स लॉ है वो यहीं तक वैलिड है भाई, है ना, यहां तक नहीं है। इलास्टिसिटी यहां तक है, यहां तक नहीं है। एक बॉडी इलास्टिक बी पॉइंट तक है, ये याद रखना, एक बॉडी इलास्टिक बी पॉइंट तक है, ए पॉइंट तक नहीं। लेकिन हुक्स लॉ वैलिड है ए पॉइंट तक, बी पॉइंट तक नहीं। तो ए को प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट भी बोली जाती है, इसलिए ए को प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट बोलते हैं। ए को क्या बोलते हैं, Proportionality limit, proportionality, proportionality limit, ठीक। और बी को बोलते हैं इलास्टिक लिमिट, और बी को बोला जाता है इलास्टिक limit, ठीक है ना। ये एक्स्ट्रा पॉइंट थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। हाँ, तो मैं बात कर रहा था कि ओ से ले तक आप, ओ से ए तक आपकी जो लाइन थी स्ट्रेस स्ट्रेन करके एकदम सीधी चल रही थी, तो वहां पर हुक्स लॉ, हुक्स लॉ एकदम प्यारे तरीके से क्या हो जाता है, वैलिड हो जाता है, जिसमें हम बोलते हैं stress is directly proportional to strain. और जैसे ही आप प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाते हो तो यहाँ पर आ जाता है क्या, एक कांस्टेंट आ जाता है, एक कांस्टेंट आ जाता है जो ई होता है। इसको आप बोलते हो modulus of elasticity. E is nothing but modulus of elasticity, modulus of elasticity, elasticity. E is nothing but stress upon strain, यानी कि sigma upon epsilon, sigma upon epsilon, sigma upon epsilon. ये लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस है भाई और ये लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन है, ये याद रखना। modulus of elasticity की बात आप लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन के लिए ही करते हो, ठीक है। आई बात समझ में? तो E is nothing but longitudinal stress. ये सब बहुत बेसिक बातें हैं, आपको पता होनी चाहिए। Longitudinal stress upon longitudinal strain, upon longitudinal strain, longitudinal strain, longitudinal stress, stress upon longitudinal strain, ठीक है ना। अच्छा, ऊपर यूनिट क्या है, न्यूटन मीटर पर, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और नीचे क्या, नीचे क्या है, कोई यूनिट नहीं है। ऊपर देखोगे तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस है, स्ट्रेस की यूनिट आएगी, स्ट्रेस की यूनिट होती है भाई न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और स्ट्रेन की यूनिट होती है क्या, कोई यूनिट नहीं होती, यूनिटलेस होता है। तो यहां पर आप देखिए कि modulus of elasticity की यूनिट क्या आएगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। सिंपल सी बात है कि नहीं? हाँ सर, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल सी बात है। तो आप ये भी बोल सकते हो कि ये मुझे कैसा लग रहा है, ये मुझे इस लाइन का स्लोप जैसा लग रहा है। मतलब अगर आप ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो इस लाइन का अगर आप स्लोप निकालोगे यहाँ से यहाँ तक तो स्लोप कांस्टेंट है, यहाँ से यहाँ तक तो स्लोप कांस्टेंट है, ये देखिए, है ना। तो आप बोल सकते हो कि टेन थीटा जो है कहाँ तक, ओ से लेके ए तक, ओ से लेके ए तक आप बोल सकते हो वो क्या है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। तो यही आपका modulus of elasticity भी बन जाता है, है ना। ये लीजिए भाई, एक इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा आपके पास आ गई है। नेक्स्ट is the ratio, अच्छा वही चीज लिखिए, the ratio of stress to strain within the elastic limit is called the coefficient of elasticity for the given material, यानी कि इसी को आप modulus of elasticity भी बोलते हो, ठीक है। हाँ सर, ओके ओके। नेक्स्ट, अब देखिए <clears throat> एक तो आपने यंग्स modulus of elasticity की बात कर ली जो कि normal stress upon longitudinal strain के बराबर होता है। उसके बाद आता है बल्क modulus of elasticity. एक होता है यंग्स modulus of elasticity, एक होता है बल्क modulus of elasticity. ये क्या होता है, it is defined as the ratio of normal stress to the volumetric strain, coefficient of volume elasticity. अरे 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 क्या बोल दिया, कुछ नहीं होता, ये होता है K is equals to delta P upon minus of delta V by B. ये माइनस क्या है, ये माइनस क्या है, अरे भाई डेल्टा पी, देखो आप जब बोल रहे थे stress is directly proportional to strain, तो आपने इसको क्या बोला था, sigma is equals to E into epsilon, बोला था कि नहीं बोला था? हुक्स लॉ। ये क्या है भाई, हुक्स लॉ है। This is nothing but Hooke's law. ये क्या है, हुक्स लॉ है।
ये कब है? जब आपने लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस लगाया हुआ है। जब आपने वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस लगाया, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस मान लो मत-, मतलब एक बॉल है आपके पास, एक फुटबॉल है, फुटबॉल के हर तरफ से, हर एरिया से आप एक नॉर्मल फोर्स लगा रहे हो तो वो एक नॉर्मल स्ट्रेस जनरेट करेगा। ये हर जगह से लगने वाली नॉर्मल स्ट्रेस क्या करेगी, उस फुटबॉल के वॉल्यूम में कमी लेकर आएगी, तो उसको हम क्या, क्या बोल देते हैं, नॉर्मल वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस बोलते हैं, ठीक है ना। ये क्या लेकर आती है, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन लेकर आती है। This is nothing but Hooke's law. आई बात समझ में? आप देखो उसको ध्यान से देखो, मैं कैसे लिख सकता हूँ, delta P is nothing but minus of K into delta V by V. मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, है ना, इस पर हमेशा जब भी आप वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन की बात करोगे, इस पर हमेशा बाहर से आप क्या लगाओगे, ऐसे फोर्स लगाओगे, जो इसके सरफेस पर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। सरफेस पर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। यहाँ पर ये जो फोर्स पर यूनिट छोटा सा एरिया लग रहा है, फोर्स पर यूनिट छोटा सा एरिया लग रहा है, ये आप देखोगे नॉर्मल है सरफेस पे, अरे हाँ कि ना, हाँ सर। ये क्या कराएगा भाई, इसके वॉल्यूम में चेंज लेकर आएगा। चेंज कैसा लेकर आएगा, हमेशा वॉल्यूम कम होगा, फाइनल वॉल्यूम कम होगा, इनिशियल वॉल्यूम ज्यादा होगा, तो फाइनल माइनस इनिशियल जब आप करोगे तो वैल्यू नेगेटिव आएगी, उस नेगेटिव को कंपनसेट करने के लिए यहाँ पर माइनस साइन लगता है। देखो ये इससे मिलता जुलता नहीं है, sigma is equals to E into epsilon and delta P is equals to minus K delta V into V. इसको आप और प्यारे तरीके से क्या लिख सकते हो, देखो delta P is equals to minus K into volumetric strain, ये भी हुक्स लॉ है, ये भी क्या है भाई, ये भी हुक्स लॉ है, ठीक। तो यही फॉर्मूला है इसका, देखिए K is equals to delta P upon minus delta V by V. This is bulk modulus of elasticity. इसकी यूनिट भी क्या होती है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। इसकी यूनिट भी क्या होगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, है ना। चलो प्रेशर को उसने यहाँ पर क्या लिख दिया है, एफ बाई ए लिख दिया, डरने की कोई जरूरत नहीं है। चलिए आ जाइए आगे, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी यानी कि शियर मॉडुलस, ठीक है। जब आपने टेंजेंशियल फोर्स लगाया था, शियर फोर्स लगाया था, तो आपको शियर स्ट्रेस मिली थी, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ सर। तो वहां पर जब आप हुक्स लॉ लगाते हो तो वो कैसा हो जाता है, हुक्स लॉ हो जाता है tau is equals to G into phi, ठीक है। आई मेरी बात समझ में? Tau is equals to G into phi, जिसमें टाउ क्या है, शियर स्ट्रेस, शियर स्ट्रेस, ठीक है ना, और फाई क्या है, शियर स्ट्रेन, शियर स्ट्रेन, है ना। एक स्ट्रेस है एक स्ट्रेन है, बीच में क्या है, कांस्टेंट है। वैसे ही यहाँ एक स्ट्रेस है एक स्ट्रेन है, बीच में क्या है, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। ये क्या है भाई, modulus of rigidity, modulus of rigidity. Clear है पक्का, है ना। इसको आपको क्या करना है भाई, समझना है, याद कर लेना है बस, और कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। यहां पर भी जो टाउ की यूनिट है वो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, फाई की कोई यूनिट नहीं है, तो जी की यूनिट भी क्या आएगी, न्यूटन पर metre square. Clear, okay. So आप देखिए G is nothing but tangential stress upon shearing strain, tangential stress upon shearing strain, G की वैल्यू आ गई है। सिंपल, 100% जी सर 100% है। चलो आगे बढ़ते हैं, पॉइजन्स रेशियो। अब क्या होता है, देखो अभी तक आप सिर्फ एक डायमेंशन में बात कर रहे थे, एक डायमेंशन में मतलब मतलब ये देखो, समझना मेरी बात ध्यान से। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को F फोर्स से खींचता हूं, F फोर्स लगाकर क्या करता हूं, खींचता हूं, ठीक है ना। मान लीजिए इसकी लेंथ है L, तो क्या होने वाला है बताओ मुझे। ये होगा सर कि इसका डायमेंशन बढ़ जाएगा। क्या करेगा डायमेंशन, ऐसे डायमेंशन मतलब लेंथ बढ़ जाएगी, लेकिन इसकी जो विड्थ है वो पतली, वो छोटी हो जाएगी। देखो आई बात समझ में? नहीं समझ में आई। पहले इसकी लेंथ L थी, है ना, और विड्थ मान लीजिए कितनी थी, विड्थ पहले मान लीजिए B थी, है ना। बाद में लेंथ कितनी हो गई, बाद में लेंथ हो गई है L प्लस डेल्टा L, बढ़ गई लेंथ, क्या कर गई, बढ़ गई लेंथ, क्या कर गई, बढ़ गई, ठीक है ना। लेकिन जो विड्थ थी, जो विड्थ थी, चौड़ाई थी, वो क्या हो गई, कम हो गई। देखिएगा चौड़ाई कितनी हो गई है, कम हो गई है। अच्छा यहाँ ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, अगर चौड़ाई पहले b थी तो अब कितनी हो गई है, ये हो गई है b माइनस, यहाँ लिख देता हूँ b माइनस डेल्टा b। तो एक्चुअल में ये देखा गया कि जब आप फोर्स लगा रहे हो, लॉन्गिट्यूडनल फोर्स ही लगा रहे हो, तो उससे लैटरल स्ट्रेन भी आ रही है। इसको लैटरल स्ट्रेन बोलते हैं। This is longitudinal strain, इसको बोला जाता है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन और इसको बोला जाता है लैटरल स्ट्रेन। तो ये देखा गया कि जब आप लॉन्गिट्यूडनल फोर्स लगा रहे हैं, लॉन्गिट्यूडनल फोर्स का मतलब होता है अलोंग द लेंथ लगने वाली फोर्स, अलोंग द लेंथ लगने वाली फोर्स, ठीक है ना। तो जब आप लॉन्गिट्यूडनल फोर्स लगा रहे हो तो डायमेंशन में चेंज सिर्फ लॉन्गिट्यूडनल नहीं आ रहा, लैटरल भी आ रहा है, है ना। तो हमने बोला भाई यहाँ पर ये देखने के लिए कि अगर लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आएगा किसी भी मटेरियल में तो लैटरल स्ट्रेन कितना आएगा, ये जानने के लिए हमने एक नई क्वांटिटी बनाई जिसको क्या बोला गया, Poisson ratio. Poisson ratio is defined as the ratio of lateral strain to the longitudinal strain. मैं इसको सिग्मा नहीं बोलता, मैं इसको बोलता हूं, मैं इसको बोलता हूं म्यू। क्या बोलता हूं मैं इसको, म्यू। तो मैं जो बोलता हूं वही मैं लिखता हूं, मैं जो बोलूंगा वही मैं लिखूंगा, ठीक है। तो mu is equals to mu, ठीक है ना, mu is equals to lateral strain upon longitudinal strain. इसको इस तरीके से और लिखा जाता है, mu is equals to negative of epsilon y upon epsilon x. यहां नेगेटिव क्यों लगा है, नेगेटिव क्यों लगा है, क्योंकि जब एक डायमेंशन बढ़ेगा तो दूसरा डायमेंशन कम होगा ना। आप देखो लेंथ बढ़ रही है, L से L प्लस डेल्टा L हो रही है, लेकिन जो विड्थ है वो B से B माइनस डेल्टा B हो रही है। जो इसकी चौड़ाई है, लंबाई बढ़ गई तो चौड़ाई कम हो गई। ये क्यों हुआ, वॉल्यूम कंजर्वेशन के कारण। किसके कारण हुआ भाई ये, लेंथ बढ़ी, लेंथ बढ़ी बट विड्थ कम हो गई। ऐसा क्यों हुआ, वॉल्यूम कंजर्वेशन के कारण। वॉल्यूम तो सेम है ना, वॉल्यूम तो सेम है, वॉल्यूम तो कंजर्व रहेगा भाई, वॉल्यूम थोड़ा ना चेंज हो जाएगा फोर्स लगाने से, ठीक है ना। तो पॉइजन रेशो उसी पर बेस्ड है, ठीक है भाई। Poisson ratio is a unitless and dimensionless term. फिर से वही बात आ गई, its value depends on the nature of the material. किस पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ द मटेरियल पे डिपेंड करता है, फोर्स वोर्स पे डिपेंड नहीं करता है कि कितना फोर्स लगाया। मटेरियल कैसा है, हर मटेरियल के लिए पॉइजन रेशो डिफाइंड है। <clears throat> आप ब्रिज बना रहे हो, ब्रिज बनाने के लिए आपने मटेरियल चुन लिया कि भाई मैं इस ब्रिज से मटेरियल, इस, इस मटेरियल से ब्रिज बनाऊंगा। अब भाई जब आप ब्रिज बनाने लग गए तो आपने बोला रुको रुको रुको, चेक तो कर लें कि इस मटेरियल में अगर मैं लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस लगाता हूं या लॉन्गिट्यूडनल फोर्स लगाता हूं तो कितना लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आता है और कितना लेटरल स्ट्रेन आता है। कोई ऐसा मटेरियल आप लेकर आ गए जिसमें लंबाई बहुत ज्यादा बढ़ती है और चौड़ाई इतनी ज्यादा कम हो जाती है कि वो एकदम पतला हो जाता है, तो आप इस मटेरियल का क्या करोगे? हो सकता है इसका यूज ब्रिज पे ना हो, किसी और काम के लिए हो, समझ रहे हो? तो ऐसे बहुत सारे मटेरियल बने हुए हैं और उनको एक पॉइजन रेशो की वैल्यू क्या कर दी गई है, असाइन कर दी गई है, दे दी गई है, ठीक है ना। थ्योरेटिकली अगर हम बात करें तो म्यू मस्ट लाई बिटवीन, फिर से म्यू आ गया है यहाँ पर, यहाँ पे सिग्मा लिखा है, मैं इसको म्यू कर देता हूँ क्योंकि मैं म्यू बोलता हूँ, कई लोग इसको सिग्मा बोलते होंगे, मैं बिल्कुल मानता हूँ, लेकिन मैं इसको क्या बोलता हूँ, म्यू बोलता हूँ। Value of mu must lie between minus one से लेके वन बाई टू तक, माइनस वन से लेके वन बाई टू तक थ्योरेटिकली लाई करती है, बट अगर आप प्रैक्टिकली बात करोगे तो जीरो से वन बाई टू के बीच में लाई करती है। क्या थ्योरेटिकली अगर बोलोगे तो माइनस वन से वन बाई टू के बीच में लाई करती है, और अगर थ्योरेटिकली बोलोगे तो जीरो से लेके वन बाई टू के बीच में लाई करती है। जीरो देखो ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, ठीक है, आई बात समझ में? हाँ सर, चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। Next is inter relationship between elastic constants, inter relationship between elastic constants, inter relationship between elastic constants, mu बोलता हूं मैं इसको, है ना, ठीक है सर। तो यहां पर रिजिडिटी मॉड्यूलस बोला गया, रिजिडिटी मॉड्यूलस मतलब जी। अच्छा ये तो सब बोलने के तरीके हैं ना यार, मैं नाम बदल दूंगा तो कुछ हो जाएगा क्या? अब आप अपनी गर्लफ्रेंड को बेबी सोना बुलाते हो, नाम तो उसका कुछ भी हो, लेकिन आपको क्या बुलाना है, बेबी सोना ही बुलाना है, समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। तो मैं जो यूज करता हूँ भाई, मैं उसी का उसी को यहाँ पर रिप्रेजेंट करूंगा, आप टेंशन बिल्कुल मत लो, है ना। आपको जो मानना है आप अपनी मर्जी से मान सकते हो। यंग्स modulus of elasticity मेरे लिए ई होता है, बल्क modulus of elasticity मेरे लिए के होता है, ठीक है ना। ओके ओके, तो यहाँ पर कुछ रिलेशन है जो आपको याद कर लेने हैं। वो रिलेशन क्या है, E is equals to two G one plus mu, है ना, E is equals to two G one plus mu, और दूसरा क्या है भाई, E is equals to, E is equals to three K one minus two mu, three K one minus two mu, three K one minus two mu, three K one minus two, अरे रे one minus two mu. And तीसरा क्या है भाई, तीसरा है E is equals to nine K G upon three K plus G, upon three K plus G. ये तीन रिलेशन है जो आपको याद रखना है, है ना। ये किसके लिए डिफाइंड है भाई, आइसोट्रोपिक मटेरियल के लिए। ये रिलेशन किसके लिए डिफाइंड है, आइसोट्रोपिक मटेरियल के लिए। आइसोट्रोपिक मटेरियल वो मटेरियल जहां पर हर जगह प्रॉपर्टी सेम होती है, ऐसा मटेरियल जहां हर पर, हर जगह प्रॉपर्टी क्या होती है, सेम होती है, उसको हम आइसोट्रोपिक मटेरियल बोलते हैं। आइसोट्रोपिक मटेरियल के लिए ये सारे रिलेशंस वैलिड है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज वर्क डन और potential energy stored in a stretched wire. देखो जिस, जिस वायर को आप खींचते हो तो उस वायर के पार्टिकल्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में गैप आने लगता है, है ना। तो मॉलिक्यूल्स को दूर दूर ले जाने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, एक्सटर्नल वर्क करना पड़ता है। एक्सटर्नल वर्क करते हैं तो वो वर्क एज एन एनर्जी बन के क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है हमारी वायर में। So this is work is done against the internal restoring force while stretching a wire. This, this work is stored as elastic potential energy. आपने किसी भी वायर को खींचा, वायर के अंदर के मॉलिक्यूल्स थोड़े थोड़े दूर आ गए, भैया उनको दूर आने के लिए आपने वर्क परफॉर्म किया, वो वर्क इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी बनकर क्या हो गया, वायर में स्टोर हो गया, ठीक है ना। Then work done is given by one by two stretching force into elongation. यहां पर ध्यान रखिएगा ये स्ट्रेचिंग फोर्स है और ये इलोंगेशन यानी कि डेल्टा एल है, ये डेल्टा एल है, है ना। हम जो स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन डायग्राम बनाते हैं, हम जो स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन डायग्राम बनाते हैं, this is stress, this is strain, है ना। अभी हमने बनाया था स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन। अगर आपसे कोई पूछ ले कि लोड वर्सेस डिफ्लेक्शन डायग्राम बताओ कैसा होगा, मैं, मैं ही पूछ लेता हूं, कोई क्या पूछेगा। मैंने आपको बोला सुनो ये स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन डायग्राम बनाओ किसका, माइल्ड स्टील का। माइल्ड स्टील का स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन डायग्राम बनाओ, ये बना दिया मैंने माइल्ड स्टील का स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन डायग्राम, ठीक। अब मैंने बोला कि सुनो इसका लोड वर्सेस डिफ्लेक्शन डायग्राम बनाओ, लोड मतलब फोर्स वर्सेस इलोंगेशन का डायग्राम बना दो। तो एक बात याद रखना कि जैसा स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम बन रहा है माइल्ड स्टील का, वैसा ही लोड डिफ्लेक्शन कर्व भी बनेगा, वैसा ही लोड डिफ्लेक्शन कर्व भी बनेगा। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ <coughs> क्लियर है जी सर। बस एक अंतर है कि area under load deflection curve आपको क्या देता है, स्ट्रेन एनर्जी स्टोर्ड। सुनना मेरी बात ध्यान से, <clears throat> एरिया अंडर एफ डिफ्लेक्शन यानी कि फोर्स डिफ्लेक्शन कर्व आपको देता है वर्क डन, जो कि क्या होती है, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी होती है। और स्ट्रेस स्ट्रेन ग्रा, ग्राफ के अंदर जो एरिया आप निकालते हो वो एक्चुअली होता है strain energy per, per unit volume. नहीं ये बात समझ में? देखो ये जो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी दी गई है ये और कुछ नहीं है, this is strain energy, this is strain energy, this is strain energy, ठीक है ना। मैं यहां पे लिख रहा हूं area under this curve, area under under this curve, area under this curve is nothing but what? Area under this curve is nothing but what? अरे भैया इसका F deflection, load deflection curve के अंदर जो एरिया होता है उससे आपको मिलती है स्ट्रेन एनर्जी। सर ये स्ट्रेन एनर्जी क्या होती है अभी बता रहा हूं। इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी लिखी है, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी लिखी है, यही स्ट्रेन एनर्जी होती है, बस इसका नाम दूसरा रख दिया स्ट्रेन एनर्जी। अच्छा, और एरिया अंडर दिस ग्राफ आपको क्या देता है, area under stress strain curve, area under this curve आपको क्या देता है, strain energy per unit volume, strain energy per unit volume.
Strain energy per unit volume. बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई है। अब यहां पर लिखा है half stretching force, force into elongation, यानी कि फोर्स इंटू डिफ्लेक्शन का कर्व का एरिया जो होगा वो आपको क्या देगा, स्ट्रेन एनर्जी पूरे वॉल्यूम की। लेकिन अगर मैं ऐसा लिख देता, मैं अगर ऐसा लिख देता half stress into strain, stress into strain, तो ये क्या बन जाता, energy stored per unit volume, जो आगे का फॉर्मूला है। Energy stored per unit volume का फॉर्मूला है energy stored, energy stored per unit volume, ये ऐसे लिख देता हूं, strain energy per unit volume, अरे पीछे हो जा, strain energy per unit volume is equals to half into sigma into epsilon. बस खत्म बात, बस खत्म बात। अब यहां डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले बन सकते हैं। देखो कैसे, half into sigma into epsilon को आप क्या लिख सकते हो, एप्सिलॉन को आप क्या लिख सकते हो, सिग्मा अपॉन ई लिख सकते हो, बिल्कुल लिख सकते हो। तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, half sigma square upon E, यानी sigma square by two E. अच्छा दूसरे तरीके से इसको देखो क्या लिख सकते हो, सिग्मा को आप क्या लिख सकते हो, एप्सिलॉन इंटू ई लिख सकते हो। तो half epsilon into E, epsilon into E into epsilon, तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, हाफ एप्सिलॉन का स्क्वायर इंटू ई। समझे कि नहीं समझे? तो ये भी यही है, ये भी यही है, सारे फॉर्मूले क्या है, सेम है। बट याद रखना कि अगर स्ट्रेस स्ट्रेन है तो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम निकलेगा, और फोर्स और डिफ्लेक्शन है तो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम निकलेगा। बात समझ में आई? जी सर समझ में आ गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। थर्मल स्ट्रेस की अब हम बात करेंगे। थर्मल स्ट्रेस क्या होता है, बहुत बेसिक सी चीज है, कुछ भी ऐसा नहीं है रॉकेट साइंस जो आपको समझ में ना आए। देखिए <clears throat> यहां पर क्या है, यहां पर क्या है, एक एल लेंथ का क्या है भैया, एक हमारे पास कोई रॉड है या बार है, वो क्या है भाई, फिक्स्ड है एक साइड से, ऐसा मान लो, ठीक है ना। फिक्स्ड क्यों कर रहे हो सर, अभी फिक्स मत करो इसको, अभी आप क्या कर दो, फ्री रखो इसको। मैं क्या करता हूँ, फ्री रखता हूँ, ठीक है ना। इसकी लेंथ आपको दी गई है एल, इसके एक एंड पे मैंने क्या किया, एक टॉर्च वो लगा दी, टॉर्च, टॉर्च मतलब लैंप लगा दिया, क्या लगा दिया, लैंप लगा दिया, जो उसको क्या कर रहा है, हीट अप कर रहा है, है ना। यहां से मैंने इसका टेम्परेचर डिफरेंस बढ़ा दिया, यानी कि टेम्परेचर बढ़ा दिया। मान लो पहले टेम्परेचर इसका 20 डिग्री सेल्सियस था, मान लो पहले टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस था, तो हमने फाइनल टेम्परेचर कितना कर दिया, 50 डिग्री सेल्सियस कर दिया। तो डेल्टा टी क्या हो गया, बढ़ गया। बात समझ में आई कि नहीं आई? हाँ सर समझ में आ गई। ओके आगे बढ़ते हैं। जैसे ही मैंने थोड़ी देर बाद इस बार को देखा, या मैंने बोला थोड़ी देर बाद मैंने इस रॉड को देखा, तो ये रॉड कैसी हो गई, ऐसी हो गई, मतलब इसमें डेल्टा एल लेंथ का चेंज आ गया। क्या आ गया, डेल्टा एल लेंथ का चेंज आ गया। जब मैंने देखा कि भाई इसमें तो इलोंगेशन हुआ है लेकिन कोई फोर्स लगा ही नहीं, लेकिन इसमें कोई फोर्स लगा ही नहीं। अच्छा, तो मैंने बोला कि यहां पर स्ट्रेस कितनी आई होगी। जैसे ही मैंने क्वेश्चन पूछा कि बताओ इस पर स्ट्रेस कितनी आई होगी, आपने बोला सर स्ट्रेस कुछ तो आई होगी। एक बच्चे ने बोला नहीं सर स्ट्रेस कुछ भी नहीं आई होगी। मैंने कहा क्यों? तो उसने बोला कि सर आप ही ने मुझे पढ़ाया था कि स्ट्रेस तब आती है जब आप अब जब आप डिफॉर्मेशन को रेजिस्ट करो, आप ही ने मुझे शुरू में बताया था कि जब रेजिस्टेंस आता है डिफॉर्मेशन के अगेंस्ट, मतलब अंदर के मॉलिक्यूल्स मना करते हैं कि सुनो हम बढ़ना नहीं चाहते, हम एलोंगेशन नहीं झेलना चाहते, तो वो रेजिस्टिव फोर्स जनरेट करते हैं। उस resistive force per unit area को आप स्ट्रेस बोलते हो। लेकिन यहां पर तो बाहर से कोई फोर्स लगा ही नहीं, यहां तो आपने गर्म किया और ये मटेरियल खुद बढ़ गया आगे। ये क्या क्या कर गया, खुद बढ़ गया। अच्छा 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 अच्छा, क्यों बढ़ गया? क्योंकि इसके पास एक कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन है। इसके पास, हर मटेरियल के पास क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है, कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन होता है। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। <coughs> ओके, तो मैंने बोला कि क्या इस पर कोई स्ट्रेस आएगी? आपने बोला नहीं, स्ट्रेस तो नहीं आने वाली है क्योंकि आपने इसके इलोंगेशन को रोका ही नहीं। अगर आप इसके इलोंगेशन को रोकने लगते, अब यहां मटेरियल क्या करना है, बढ़ना चाह रहा है, आपने बोला नहीं तुम नहीं बढ़ोगे, तो फिर वो रेजिस्टेंस दिखाएगा ना, वो क्या जनरेट करेगा, रेजिस्टिव फोर्स जनरेट करेगा। अभी रेजिस्टेंस दिखाई नहीं रहा। पहले मटेरियल बढ़ना नहीं चाहता था, आपने एक्सटर्नल फोर्स लगाया, उसे जबरदस्ती बढ़ाया, तो उसने इंटरनल रेजिस्टिव फोर्स दिखाया, जिसको पर यूनिट एरिया करके आपने स्ट्रेस बता दिया। अब यहां पर आपने गर्म किया, मटेरियल बढ़ रहा है, आराम से बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है, आपने बोला मैं इसको नहीं बढ़ने दूंगा, आपने इसको क्या कर दिया, बढ़ने से रोका। जैसे ही आपने बढ़ने से रोका तो स्ट्रेस आने लग जाएगी, लेकिन अभी आप बढ़ने से नहीं रोक रहे हो, तो मैं बोलूंगा कि ये कैसा केस है, दिस इज फ्री एक्सपेंशन का केस। कैसा केस है ये? फ्री एक्सपेंशन का केस है, फ्री एक्सपेंशन के केस है। यहां पर स्ट्रेन जीरो नहीं है। अच्छा स्ट्रेन आ रही है, स्ट्रेन आ रही है, स्ट्रेन कैसे निकालोगे आप? Strain is nothing but change in length upon original length, है ना। लेकिन अगर आपसे कोई पूछे कि स्ट्रेस कितनी है तो आप बोलोगे स्ट्रेस तो जीरो है। स्ट्रेस क्या है? जीरो है। और बात यहाँ थर्मल स्ट्रेस की हो रही है, किसकी हो रही है? थर्मल स्ट्रेस की हो रही है। थर्मल स्ट्रेस होता क्या है जरा आपको मैं इमेजिन कराता हूं। अच्छा मान लीजिए मैं इसको एक एंड से फ्री कर, इस एंड से फ्री करके इस एंड से फिक्स कर देता, फिर क्या होता? फिर भी यही केस होता। अगर रॉड यहां से बढ़ना चाह रही होती तो यहां से नहीं बढ़ पाती, लेकिन फिर यहां से बढ़ने लग जाती। आई मेरी बात समझ में? तो ये भी एक फ्री एक्सपेंशन का केस है। अगर मैं कुछ इस तरीके से बात करूं आपसे, देखो यहां पर ये एक एंड से तो फिक्स कर दी मैंने, इसकी लेंथ एल है, एरिया ए है, modulus of elasticity ई है और coefficient of thermal expansion alpha है। मैंने इसको हीट अप किया, मैंने क्या किया भाई, इसको हीट अप किया। हीट अप जैसे ही किया तो ये क्या कर गया भाई, इलोंगेट कर गया। क्या कर गया ये, इलोंगेट कर गया। अब जैसे ही इलोंगेट किया, मैंने बोला सुनो मैं इसको इलोंगेट नहीं होने दूंगा, मैं इसको इलोंगेट नहीं होने दूंगा। क्यों नहीं होने दूंगा? बस मेरा मन है, मैं नहीं बढ़ने देना चाहता। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको यहां से फिक्स कर दूंगा, मैं इसको यहां से क्या कर दूंगा, फिक्स कर दूंगा। अब भाई ये रॉड तो बढ़ना चाहती थी, यहां तक बढ़ना चाहती थी, लेकिन आपने इसको बढ़ने नहीं दिया, आपने इसको दूसरे एंड से फिक्स कर दिया। तो अब आपने क्या दिया, अब आपने क्या दिया, उसके बढ़ने की इच्छा को रोक दिया। वो इलोंगेशन करना चाहती थी रॉड, आपने करने नहीं दिया, तो अब आएगा इंटरनल रेजिस्टिव फोर्स, है ना। तो अब आएगी आपकी थर्मल स्ट्रेस। ये थर्मल स्ट्रेस इसलिए क्योंकि हम यहां पर जो भी कर रहे हैं गर्म करके कर रहे हैं चीजों को, ठीक है ना। ओके, तो डेल्टा टी क्या है भाई, ग्रेटर देन जीरो है, पॉजिटिव है। चलो <clears throat> तो हम यहाँ पर बोलेंगे जो थर्मल स्ट्रेस होती है वो क्या होती है, अल्फा डेल्टा टी ई। क्या होती है, अल्फा डेल्टा टी ई। क्योंकि आप देख रहे हो कि यहाँ पर जो इलोंगेशन है, यहाँ पर जो इलोंगेशन है वो डायरेक्टली डिपेंड किस पे कर रहा है, एरिया पे कर रहा है क्या? अरे भाई कुल मिलाकर इतना सोचो, आपने इसको गर्म किया, गर्म किया, ये बढ़ गया, बढ़ गया, कुछ ना कुछ इसमें स्ट्रेन आई, क्या आई, स्ट्रेन आई। वो स्ट्रेन हम निकालते हैं कैसे, delta L upon L is nothing but alpha delta T. This is the thermal strain, this is thermal strain, ये अल्फा डेल्टा टी होती है। आई मेरी बात समझ में, है ना, क्लियर। स्ट्रेन को आप कैसे लिख सकते हो, स्ट्रेस अपॉन ई लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो। ये थर्मल स्ट्रेस हो जाएगी क्योंकि ये थर्मल स्ट्रेन है, is equal to alpha delta T. तो थर्मल स्ट्रेस कैसे आ गई आपकी, alpha delta T into E. समझे कि नहीं समझे, समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। तो यहां से आया ये फॉर्मूला। यूनिट इसकी सेम होगी, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अच्छा, ई की यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं। अच्छा, डेल्टा टी की यूनिट क्या होगी, डेल्टा टी की यूनिट या तो होगी केल्विन या तो होगी डिग्री सेल्सियस में, ठीक है ना। और अल्फा की वैल्यू होती है पर यूनिट डिग्री सेल्सियस या पर यूनिट केल्विन में, या पर यूनिट केल्विन में, ठीक है। ओके, आई बात समझ में? जी सर समझ में आ गई। So this is thermal stress, this is thermal strain. अच्छा, इस केस में बताओ स्ट्रेस आ रही है? हाँ सर, इस केस में स्ट्रेस आएगी, इसमें थर्मल स्ट्रेस जीरो नहीं है, थर्मल स्ट्रेस जीरो नहीं है, या थर्मल स्ट्रेस जीरो थी, इस केस में थर्मल स्ट्रेस जीरो नहीं है, बट क्या जीरो है, थर्मल स्ट्रेन जीरो है। क्या जीरो है भाई, थर्मल स्ट्रेन जीरो है। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई। थर्मल स्ट्रेन क्या है भाई, जीरो है। क्लियर? बिल्कुल क्लियर, बढ़िया। हाँ sir, so this is the case of thermal stress and strain. बस एक फॉर्मूला याद रखना, थर्मल स्ट्रेस का अल्फा डेल्टा टी ई और थर्मल स्ट्रेन का अल्फा डेल्टा टी, बस और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। तो यहाँ पर हम थ्योरी खत्म करते हैं अपनी Mechanical Properties of Solids की, और स्टार्ट करना है हमको क्या अपने न्यूमेरिकल, तो कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए। अब आप देखिए पानी का कमाल, जो आपने अभी पानी पिया होगा। हाँ भाई, पहला question, stress of this is applied to a steel rod of length 1 metre long, its length, its Young modulus is this, then elongation produced in the rod in mm is. Okay, देखिए भाई सिंपल सी बात है, मुझे पता है कि जो modulus of elasticity होती है वो क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन होता है। स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, स्ट्रेन होता है change in length upon original length. तो आप बोल सकते हो कि अगर आपको इलोंगेशन निकालना है चेंज इन लेंथ, तो आप इसको इधर ले जाओ, ये हो जाएगा F L upon A E, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है ना। तो चेंज इन लेंथ यानी कि इलोंगेशन एफ बाई ए होता है stress into length upon E, इससे आप निकाल सकते हो। देखो गिवन आपको क्या क्या है, स्ट्रेस गिवन है, ठीक है। तो चलो निकाल रहे हैं हम भाई, delta L स्ट्रेस आपको गिवन है 3.18 point one eight into ten to the power eight newton per metre square, ठीक है, इंटू लेंथ कितनी गिवन है, वन मीटर, कितनी लेंथ गिवन है, वन मीटर, डिवाइडेड बाय <clears throat> क्या आएगा, ई, ई की वैल्यू आपको दी है Young's modulus of elasticity two into ten to the power eleven newton per metre square, ठीक है ना। अच्छा पॉइंट हटाया, दो जीरो नीचे और लगा लिए, ठीक है ना। Okay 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 okay, क्या क्या हो जाएगा, ten to the power eleven है ये, टेन टू द पावर टू हो जाएगा, टेन टू द पावर थर्टीन हो जाएगा, टेन टू पावर थर्टीन ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा three one eight divide by two into ten to the power eight, ऊपर चला जाएगा टेन टू द पावर कितना, माइनस थर्टीन, ग्यारह और दो तेरह। अच्छा आठ और पाँच तेरह होता है तो टेन टू द पावर कितना हो जाएगा, ये माइनस थ्री, तो three one eight into ten to the power minus five हो जाएगा ना, आठ पाँच तेरह, टेन टू पावर माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है, डिवाइड बाय टू, इसको आप काटोगे तो ये आ जाएगा one fifty nine into ten to the power minus five metre. Answer देखिए, अच्छा आंसर एम एम में पूछा है तो आंसर आपका आ जाएगा one point five nine M M, one point five nine M M, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the volume of water changes from 100 litre to 99.5 litre under a pressure of 100 atmosphere, the bulk modulus of elasticity will be. Bulk modulus of elasticity निकालना है, के का फॉर्मूला होता है delta P divide by negative of delta V by V, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। ओके, हमसे वो पूछ रहा है bulk modulus of elasticity of water निकाल कर बताओ। अच्छा चेंज इन प्रेशर आपको कितना दिया है, कहाँ गया, हंड्रेड एटमॉस्फेयर दे दिया सीधे सीधे, तो आप प्रेशर रखो hundred ATM divided by change in volume upon original volume. कितना बोल रहा है चेंज इन वॉल्यूम 100 लीटर से 99.5 हो गया है, तो ये माइनस माइनस एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे, कितना आ जाएगा 0.5 लीटर का चेंज डिवाइड बाय ओरिजिनल कितना वॉल्यूम था 100 लीटर इंटू कुछ नहीं सर, कुछ भी नहीं, पक्का। अरे लीटर को मीटर क्यूब में तो चेंज नहीं करना, नहीं करना, क्यों नहीं करना, क्योंकि ये लीटर लीटर एक दूसरे को काट देंगे। अच्छा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, इसको न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि आप देखिए ऑप्शन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में दिए हैं, तो इसको आप मल्टीप्लाई कर दो टेन टू द पावर फाइव से, है ना। तो one A T M, one A T M is almost equal to ten to the power five pascal, ठीक है ना। मैंने टेन टू द पावर फाइव से सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दिया, ये पॉइंट हटाया तो ऊपर एक टेन और चला गया। अच्छा नीचे भी तो हंड्रेड है यार, एक नीचे भी तो हंड्रेड है, ठीक है ना। ये पॉइंट हटाया, ये नीचे कितना हो गया, थाउजेंड हो गया, नीचे कितना हो गया, थाउजेंड हो गया, ठीक है ना। ये नीचे हो गया थाउजेंड, ऊपर लेकर जाओगे तो टेन टू पावर माइनस थ्री हो जाएगा, नीचे से मिटा दो, ठीक है ना, ten to power minus three हो जाएगा, ऊपर लेकर जाओगे तो टेन टू पावर थ्री हो जाएगा। कोई दिक्कत परेशानी नहीं, एक एक स्टेप करके मैंने आपको दिखा दिया है। अब नीचे कितना बचा, ओए नीचे कितना बचा, नीचे बचा फाइव, नीचे बचा फाइव, तो ये कितना हो गया, ये हो गया टेन टू पावर टू, ये टेन टू पावर थ्री, तो हो जाएगा ten to power five into ten to power five divide by five. Option check करो, 2.026 आ रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि वहां पर हमने 1 ATM almost ten to power five pascal ले लिया। वैसे 101325 पास्कल के बराबर होता है, मैंने वन मैंने सीधे ten to power five pascal के बराबर ले लिया है। तो मुझे टेन टू पावर नाइन दिख रहा है, मैं अगर यहाँ से टेन टू पावर नाइन बना लूँ तो क्या होगा, ten into ten to power nine हो जाएगा। हाँ सर हो जाएगा, नीचे फाइव, ये काटा मैंने पाँच दूनी दस हो गया, तो two into ten to power nine हो गया क्या? हाँ सर बिल्कुल हो गया। के की वैल्यू कितनी हो गई, two into ten to power nine newton per metre square, two into ten to power nine newton per metre square. लो भाई आ गया आंसर, आ गया sir. Next question, the breaking stress for copper wire is 2.2 into 10 to the power 8 newton per meter square. The maximum length of the copper wire which when suspended vertically for which the wire will not break under its own weight. यार आप कॉपर वायर को जब उसकी वेट के आप ऐसे लटका रहे हो, है ना, वो बोल रहा है कि कितनी <clears throat> कितनी इसकी मैक्सिमम लेंथ हो कि अपने अपने वेट के कारण ब्रेक ना हो। तो इसका जो ब्रेक, इसका जो वेट है वो नीचे की तरफ लगेगा, मतलब फोर्स बनाएगा नीचे की तरफ, वो फोर्स क्या जनरेट करेगा, स्ट्रेस जनरेट करेगा। तो हमको समझ में आ गया कि यहाँ पर जो स्ट्रेस जनरेट हो रही है वो इसके वेट के कारण हो रही है। तो वेट पर यूनिट एरिया, ठीक है ना, एमजी पर यूनिट एरिया, ये क्या बनाएगा, स्ट्रेस बनाएगा। ब्रेकिंग स्ट्रेस आपको दे दी गया कितनी, 2.2 into ten to power eight newton per metre square. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, लेकिन यहाँ पर मास तो दिया ही नहीं, मास नहीं दिया तो क्या हुआ भाई, यहाँ पर आपको क्या दिया है, डेंसिटी ऑफ कॉपर दिया। जैसे ही उसने डेंसिटी ऑफ कॉपर दी मेरा दिमाग चलने लग गया कि मैं यहाँ पर मास को क्या लिख सकता हूँ, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिख सकता हूँ कि नहीं? हाँ सर लिख सकते हो। अच्छा वॉल्यूम को मैं क्या लिख सकता हूँ, area volume into volume, density into area into length, ये लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता? हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हो। तो यहाँ पर हम मास लिख सकते हैं क्या, rho into A into L लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो आइए भाई लिखते हैं हम मास को density into A into L into G divide by A area, area से एरिया कट गया। आपको लेंथ की वैल्यू निकालना है, जी आपको पता है, डेंसिटी आपको गिवन है, आप यहाँ से लेंथ नहीं निकाल सकते, यहाँ से आप लेंथ नहीं निकाल सकते। चलो लेंथ निकालते हैं भाई, 2.2 point two into ten to the power eight divided by density, density कितनी है 8.8 point eight into ten to the power three into L, L तो हमको निकालना है, जी की वैल्यू है टेन, ठीक है ना, टेन की वैल्यू मैंने ले ली, टेन वैल्यू ले ली मैंने जी की, अपने मन से मान ली नाइन पॉइंट एट होती है, टेन टेन में मानकर चल रहा हूँ। चलिए ये पॉइंट हटाया, ये पॉइंट हटाया, ठीक है ना, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह अट्ठे अठासी, दो चौको आठ, ठीक है ना। अब यहाँ पर दिख रहा है मुझे टेन टू पावर फोर ऊपर जाएगा, टेन टू पावर माइनस फोर होगा, टेन टू पावर फोर बचेगा, one upon four into ten to power four. तो एल की वैल्यू कितनी आ गई, one by four into ten to power four is equals to L. One by four कितना होता है, वन बाय फोर कितना होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव होता है पक्का? हाँ सर, तो zero point two five into ten to the power four is equals to L, पक्का? हाँ सर पक्का। तो ये हो जाएगा twenty five into ten to power, नीचे हो जाएगा टेन टू पावर टू, ऊपर जाएगा माइनस टू, तो यहाँ आ जाएगा ten to the power two is equals to L. कितना आ गया, पच्चीस सौ मीटर। एल की वैल्यू कितनी आ गई, पच्चीस सौ मीटर। लो क्लियर है? बहुत बेसिक से क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल बनने चाहिए ऐसे क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अरे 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 ये क्या हो गया? Next question, the correct graph verifying Hooke's law. अरे यार इस पे तो इतनी बात होनी भी नहीं चाहिए, इस पे तो इतनी बात होनी भी नहीं चाहिए। आंसर क्या आ गया आपका? सी आ गया है। अच्छा, ऐसा डायग्राम किसका बनता है? ऐसा डायग्राम किसका बनता है? ऐसा डायग्राम बनता है इलास्टोमर्स का। किसका? इलास्टोमर्स का, इलास्टोमर्स का, ठीक है ना। ये इलास्टिक होते हैं बट हुक्स लॉ को फॉलो नहीं करते। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट समझ लीजिए यहां पर कि जो हुक्स लॉ को फॉलो करेगा, जो हुक्स लॉ को फॉलो करेगा, जो हुक्स लॉ को फॉलो करेगा वो क्या होगा भाई? वो इलास्टिक तो होगा, पक्की बात है कि वो इलास्टिक होगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि जो इलास्टिक हो वो हमेशा हुक्स लॉ को फॉलो करे। हुक्स लॉ को अगर कोई फॉलो कर रहा है मटेरियल तो वो इलास्टिक होगा, लेकिन अगर कोई मटेरियल इलास्टिक है तो जरूरी नहीं है कि वो हुक्स लॉ को फॉलो करे, जैसे इलास्टोमर्स, जैसे एल्यूमिनियम, जैसे मैग्नीशियम, ठीक है। ओके सर, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। A mild steel wire of length 2L, 2L, L और L of cross-sectional area A stretched well within elastic limit horizontally between the two pillars shown in the figure. A mass M is suspended from the midpoint of the wire. Strain in the wire is strain in the wire. जैसे उसने strain in the wire बोला मेरे दिमाग की बत्ती जल गई। डेल एल बाय एल निकालना है, ठीक है ना। एल की वैल्यू मुझे पता है क्या है, इनिशियल कितना है लेंथ 2L है, इनिशियल लेंथ कितनी है 2L है, मुझे पता है। मुझे निकालना क्या है, मुझे डेल्टा एल निकालना है। मेरी मेहनत यहीं पर होनी चाहिए पूरी की पूरी कि डेल्टा एल कैसे निकलेगा, चेंज इन लेंथ कैसे निकलेगी। देखो पहले ओरिजिनल लेंथ क्या थी, ये 2L, ठीक है नहीं, इसको मैं नाम दे देता हूं ए बी और इस पॉइंट को नाम दे देता हूं ओ। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई। अच्छा, पहले इनिशियल लेंथ जो थी वो ए से बी तक थी, है ना, उसके बाद क्या हो गई भाई, ये हो गई लेंथ, है ना। तो मैं जानता हूं कि जो ए ओ प्लस ओ बी होगा वो बड़ा होगा किससे, ए बी से, ये बात तो पक्की है, तभी तो चेंज इन लेंथ निकलेगा भाई। ये लेंथ बढ़ गई होगी ना, अब ए ओ प्लस ओ बी जो होगी वो ए बी से बढ़ गई होगी, तभी तो चेंज इन लेंथ निकलेगा, तभी तो चेंज इन लेंथ निकलेगा। हाँ सर, तो change in length is nothing but A O plus O B minus A B, ठीक है। आपको ऐसा नहीं लगता कि ए ओ और ओ बी क्या होंगे, बराबर होंगे? मिड पॉइंट से लटका दिया हमने, यहाँ पर सिमेट्री है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, twice of A O minus A B, ठीक है। चलिए very good, twice of A O minus A B की वैल्यू कितनी है, ट्वाइस ऑफ एल के बराबर, ठीक है। मैंने टू बाहर निकाल लिया, ब्रैकेट में क्या बचा, ए ओ माइनस एल, क्या बचा, ए ओ माइनस एल। अब जरा ए ओ की वैल्यू निकालो, ए ओ की वैल्यू क्या है, ए ओ की वैल्यू क्या है, देखिए यह है एक्स, इतनी है वैल्यू एक्स और इतनी है वैल्यू कितनी, एल। तो आप ये डिस्टेंस ए ओ नहीं निकाल सकते, बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। वो कितना होगा, X square plus L square का रूट।
आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई है। लो भाई तो पुट कर दो अगर समझ में आ गई तो। Is equals to two times of two times of A O की वैल्यू आपने निकाली कितनी, X square plus L square की power one by two minus L, ठीक है ना। इसको एल अच्छे से लिख लो भाई, ये एल है, ठीक है ना, ऐसा एल। क्लियर? ओके सर, यहां से आप एल स्क्वायर बाहर निकाल लो। क्या कर रहा हूं मैं, एल स्क्वायर बाहर निकाल रहा हूं। आइए, तो delta L is equals to, मैंने एल स्क्वायर बाहर निकाला, टू ब्रैकेट के अंदर मैं एल स्क्वायर बाहर निकाल रहा हूं, एल स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर X square by X square by L square plus one की पावर वन बाय टू। अच्छा, एल स्क्वायर जब आप वन बाय टू से बाहर निकालोगे तो कितना बाहर निकलेगा, रूट लग जाएगा ना इस पे, इस पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, तो ये बन जाएगा सिर्फ और सिर्फ एल। क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ एल। क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ एल बचेगा। देखो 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 देखो, ठीक है, ओके। चलिए, तो यहां पर आपने देखा एल स्क्वायर जैसे ही मैंने ब्रैकेट से बाहर निकाला तो एल स्क्वायर एल स्क्वायर के ऊपर क्या लग गया, वन बाय टू, तो ये क्या हो गया, एल बचा सिर्फ और सिर्फ। आगे क्या बच रहा है, माइनस ऑफ एल। एल आपने कॉमन निकाल लिया बाहर, तो delta L is equal to twice of L. अब अंदर क्या बचा, X square by L square, इसको उल्टा करके लिख लूँ तो कोई दिक्कत तो नहीं आपको, one plus X square by L square की power one by two, one by two minus one. <coughs> समझ में आई? हाँ सर। अब मुझे पता है कि यार जो x है ये बहुत छोटी वैल्यू होगी, x जो है वो बहुत छोटी वैल्यू है एज कंपेयर टू L, तो x बाय एल का रेशो भी बहुत छोटा होगा और उसका स्क्वायर भी क्या हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा वन से। तो ये जो रेशो आने वाला है x बाय एल का, ये वन से क्या होने वाला है, बहुत छोटा होने वाला है। तो यहाँ मैं बायनोमियल एक्सप्रेशन लगाऊंगा और इसको खोलूंगा, delta L is equal to two L, अंदर लिखते हैं वन प्लस वन बाय टू उतर कर आगे आ गया into X square by L square minus one, यहाँ से माइनस वन प्लस वन से कट जाएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन टू, अच्छा क्या क्या कट गया, टू कट गया, एल कट गया, टू कट गया, एल कट गया, क्या बच रहा है, एक्स स्क्वायर बाय एल। तो डेल्टा एल की वैल्यू आपके सामने आने लग गई है, डेल्टा एल की वैल्यू आपके सामने आने लग गई है। देखो भाई इधर आ जाओ, इधर सॉल्व कर रहा हूं मैं। डेल्टा एल की वैल्यू आ गई है आपके सामने कितनी, X square by L, X square by L, ठीक है ना। अब हमें स्ट्रेन निकालनी है। Strain is nothing but change in length upon original length. Original length है टू एल और डेल्टा एल आपने निकाली है एक्स स्क्वायर अपॉन एल और इसको टू एल से मल्टीप्लाई कर दो, तो strain is nothing but X square upon twice of L का स्क्वायर। है क्या ऑप्शन में, X square upon twice of L का स्क्वायर। ये आ गया फिफ्थ ऑप्शन, फिफ्थ क्वेश्चन आपका हो गया है खत्म। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर खत्म होते हैं हमारे प्रैक्टिस क्वेश्चन। अब कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे। आइए पहला क्वेश्चन है द फॉलोइंग फोर, ये NEET 2013 का क्वेश्चन है भाई, NEET 2013 का। The following four wires are made of the same material, which of these will have the will the will have the largest extension. सबसे ज्यादा एक्सटेंशन किसमें होगा ये उसने हमसे पूछा है। आओ देखते हैं।
देखिए मुझे पता है एक्सटेंशन का जो फॉर्मूला है डेल्टा एल, अभी आपने निकाल कर बताया F L upon A into E होता है, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा एक्सपैंड करें क्योंकि मुझे यहाँ पर लेंथ और डायमीटर दिया हुआ है, ठीक है ना। तो एफ इंटू एल, एरिया आप क्या लिख सकते हो, पाई बाय फोर डायमीटर का स्क्वायर इंटू ई, क्योंकि वायर बोला है, वायर का क्रॉस सेक्शन क्या होता है, सर्कुलर होता है, इसलिए यहाँ पर मैंने एरिया के लिए लिया pi by four D square into E. तो यहाँ एल भी आ गया है, डायमीटर भी आ गया है। एल और डायमीटर को अगर मैं छोड़ूं तो बाकी चीजें क्या बन रही है, कांस्टेंट बन रही है। तो हम बोल सकते हैं delta L is equal to constant into L upon D का स्क्वायर, यानी कि delta L is directly proportional to L upon D का स्क्वायर। इससे आप क्या समझे कि एल बाय डी का स्क्वायर इन चारों में से जिसके लिए ज्यादा होगा, एल बाय डी का स्क्वायर इन चारों में से जिसके लिए ज्यादा होगा उसका ही एलोंगेशन सबसे ज्यादा आना चाहिए। क्या बोल रहा हूं मैं, अगर एल बाय डी स्क्वायर ज्यादा होगा तो एलोंगेशन भी क्या होगा, ज्यादा होगा। बस इतना ही तो समझना था, पकड़ लिया हमने। मेरे ख्याल से आंसर आ जाएगा आपका 50 सेंटीमीटर एंड डायमीटर 0.5 mm, ठीक है। आप इसको एक बार सॉल्व करके देखिएगा, कुछ भी नहीं करना है, एल बाई डी का स्क्वायर निकालना है, एल बाई डी का स्क्वायर निकालना है चारों के लिए, चारों के लिए, और चेक कर लेना है कि किसका सबसे ज्यादा है। जिसका सबसे ज्यादा होगा, जिसका सबसे ज्यादा होगा उसका एलोंगेशन सबसे ज्यादा आएगा। चलिए, बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन। Next question, two wires are made of the material, uh, made of the same material and has the same volume. The first wire has cross sectional area A and the second wire has the cross section area 3. अच्छा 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 अच्छा, तो ये फर्स्ट वायर है, लिख लेता हूँ भाई मैं, भूल जाऊंगा नहीं तो। सेकंड वायर, आओ फिर से लिखते हैं। Two wires are made of the same material, material same है मतलब ई बराबर होगा, modulus of elasticity बराबर होगा। Have the same volume, volume same है मतलब वॉल्यूम, मतलब वॉल्यूम अगर इसका वी है तो उसका भी वॉल्यूम वी होगा। The first wire has the cross sectional area A and the second wire has the cross sectional area 3A. If the length of the first wire is increased by delta L, अच्छा डेल्टा एल इस पे इंक्रीमेंट आया है मतलब एलोंगेशन आया है by applying a force F. How much force is needed to stretch the second wire by the same amount? इतना ही आपको स्ट्रेच करना है और फोर्स की वैल्यू निकालनी है। मान लीजिए मैंने एफ डैश माना है नया फोर्स, ठीक है। मुझे एक बात पता है कि दोनों का modulus of elasticity सेम है, है ना। <clears throat> चलिए, तो मैं जानता हूं कि क्या जानता हूं, del L is equals to F L upon A E, ये जानता हूं। और मुझे बोला है दोनों ही केस में डेल एल क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, ई की वैल्यू निकाल रहा हूं। ई किसके बराबर होगा, A into del L, A into del L upon F into L के। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं, बिल्कुल समझ रहे हैं।
अच्छा, तो यहां पर आप देखिए एक है फर्स्ट वायर, एक है सेकंड वायर, एक है फर्स्ट वायर, एक है सेकंड वायर। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं E one is equals to A one delta L upon delta L one upon F into L one, लिख सकता हूं क्या? हाँ सर बिल्कुल लिख सकता हूं। और दूसरी वाले के लिए लिख सकता हूं मैं E two is equals to A two into delta L two upon F dash into L two, लिख सकता हूं। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहां पर मैंने बोला कि E1 E2 के बराबर है, देखो दोनों की modulus of elasticity क्या है, सेम है। तो अगर E1 E2 के बराबर है तो हम बोलेंगे A1 delta L1 upon F L1 is equals to A2 delta L2 upon F dash into into L2 लिखा। चलो अब जो वैल्यूज गिवन है जरा उसे देखो। डेल्टा एल तो सेम होना चाहिए, डेल्टा एल तो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तो ये कट जाएगा। एरिया की बात करें तो पहले का एरिया ए है, दूसरे का एरिया थ्री है। चलिए थ्री ए है तो यहां पर लिखूंगा मैं A into one divide by F into L one is equal to A two कितना है, three times of A into one divide by F dash into L two. चलिए अब यहां पर मैं देख रहा हूं कि ए से ए कट जाएगा, यहां पर एफ और एफ डैश का रिलेशन निकल कर आने वाला है अगर मैं एल वन और एल टू निकाल लूं कैसे भी करके, ठीक है। आगे देखते हैं एल और एल वन, एल वन और एल टू के बीच में कुछ दिया है क्या? नहीं दिया है, बस ये बोला है कि वॉल्यूम सेम है। वॉल्यूम क्या है, सेम है, मतलब वी वन किसके बराबर है, वी टू के बराबर है, ठीक है। वी वन क्या होगा, ए वन इंटू एल वन, ये होगा ए टू इंटू एल टू। समझे कि नहीं समझे? अच्छा, एरिया ए वन है ए के बराबर, एल वन है एल वन के बराबर। अच्छा, ए टू बराबर है थ्री टाइम्स ऑफ ए के और एल टू की वैल्यू आप निकालना चाहते हो अभी, ये कट गया ए से ए, तो एल वन की वैल्यू किसके बराबर आ गई, थ्री टाइम्स ऑफ एल टू के बराबर आ गई। समझे कि नहीं समझे? यहाँ पर आप एल वन की वैल्यू क्या रख दो, थ्री टाइम्स ऑफ एल टू रख दो, तो लो भैया, लो भैया ओम फो, एल वन की वैल्यू कितनी आ गई, three times of L two is equal to three upon F dash into L two. L two से एल टू कटा, एफ डैश की वैल्यू कितनी आ गई, three times three into three nine times of F. लो आंसर आ गया। एफ डैश की वैल्यू कितनी आ गई, एफ डैश आप इधर ले जाओ, ये थ्री इधर ले जाओ, एफ इधर ले जाओ, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन इंटू एफ आ जाएगा, आंसर खत्म। ठीक है, कुछ भी नहीं था, डेटा लिख लेना चाहिए, बस कंफ्यूज करते हैं फर्स्ट और सेकंड लिख के वो, और कुछ भी नहीं। चलिए भाई, तो इसी के साथ खत्म होता है आज का ये <clears throat> क्रैश कोर्स आपका, जहां पर हमने बहुत ही बहुत ही शानदार तरीके से क्या कर लिया है, Mechanical Properties of Solids को पढ़ लिया है। आपको पता है Magnet Brains की अपनी खुद की वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम नाम से।
यहाँ पर सारा कंटेंट आपको फ्री ऑफ कॉस्ट क्या है, अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। जो यूट्यूब पर आपको अवेलेबल कराया गया है वही सेम कंटेंट यहाँ पर भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बस और ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से यहाँ पर आपको दे दिया गया है। जितना भी जितना भी देखिए इतनी सारी चीज़ें हमने आपको वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाई हुई है। अब मान लीजिए आपको NEET का कंटेंट देखना है, आप यहाँ पर जाकर क्लिक करोगे, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो सारा पढ़ाया हुआ कंटेंट हमें आप हमारा आपको देखने को मिल जाएगा। मान लीजिए आपका मन किया कि चलो क्रैश कोर्स देखते हैं, आप वॉच नाउ पे क्लिक करोगे तो जितनी चीज़ें हमने आपको पढ़ाई है सब यहाँ पर आ जाएगी। अब आपका मन किया कि चलो देखते हैं ज़रा क्रैश कोर्स हो क्या रहा है, आप वॉच नाउ पे क्लिक करोगे तो देखो मैं आपको ऐसे पढ़ाता हुआ यहाँ पर दिख जाऊँगा। आपको पता है हमारी आइडियोलॉजी क्या है, कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में चाहते हैं हम थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट आपसे, और वो आप हमें कैसे दे सकते हैं, हमारे वीडियोस को लाइक करके, channel Magnet Brains IIT JEE NEET को सब्सक्राइब करके और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करके आग की तरफ फैला के अपने व्हाट्सएप ग्रुप में। तो चलिए इसी के साथ करते हैं इस लेक्चर को खत्म, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.